कि छत टपकड़े ही है बाल्टी लगी हुई है पूरा हिंदुस्तानी फिल्मों का सीन है स्वच बारत अभियान में गांदी जी के चश्मे को हम टांग देते हैं वैसे स्वचता की और गांदी जी का चश्मा जरुवत थी चश्मा पहनने की चश्मा वहां रख देने की नहीं स्ट्रीट वेंडर्स शेहरों की रीड होते हैं उनके साथ में आई कीजिए नाइस्टाफी हो रही है उनके साथ मैं स्मार्ट सिटी से अपनी बात शुरू करूंगा अब ये स्मार्ट सिटी सरकार भी बहुत बोल नहीं रही है सर इनकी एक चीज मुझे अच्छी लगती है अच्छा सा नाम रखो उस नाम के पीछे कामना हो तो दीरे दीरे बोलना कम कर दो उसके बारे मारे अब अब यह हाल में रास्टपती भवन में गंतंत्र मंडप बना साहब गंतंत्र का मंडपी करण नहीं होना चाहिए ये उचित नहीं लगता है महराल उपसभापती ना समझ लोग है सर ये तो विशुद भारतियता का हैसास कराता है कि जब बाल्टी से पानी सर ना समझ सब चेक कर लीजिएगा ना समझ सब अचा मैं वापस लेता हूँ ना एकदम भुपेंद्र भाई इसलिए आपको यहार रहना चाहिए मैं ये कहना चाह रहा था कि मेरे साथियों ने साथ इसकी मर्म को नहीं समझा कि छट बकड़िये बाल्टी लगी हुए है पूरा हिंदुस्तानी फिल्मों का सीन है मैं इसलि मेरी दूसरी चिंता है कि सवाच भारत अभियान में में गांदी जी के चश्मे को हम टांओ देता है वैसे सवाचचता की ओर गांदी जी का चश्मा जरृत थी चश्मा पहनने की चश्मा वहां रख देने की नहीं गांधी का चश्मा नहीं पहन सकते क्योंकि दो परस पर बिरोधा भासी चीजें गांधी और दूसरा मैं नाम नहीं लोगा एक साथ नहीं चल सकती क्योंकि मुझको नाम लेना भी बुरा लग रहा है सर्क तीसरी में मंतरी जी को कहूंगा स्ट्रीट वेंडर्स शेहरों की रीड होते हैं उनके साथ में आए कीज़ें ना इस्ताफी हो रही है उनके साथ आपकी नीतियां कुछ बनती है पुलिस प्रसासन किसी और से किसी और तरीके से आख्ष करता है और उस मद में जिसको हम कहते हैं पीएम स्वानिदी आपका एलोकेशन भी 30 प्रतिशत कम हो गया है तो मैं आपसे आगरह करूँगा उसको देखिए आईएसी स्वच्छता में आईएसी में एलोकेशन कम हो गया है अमरुत में आधा काम भी नहीं हुआ है प्रोपगेंड़ा अपनी जगह और मैं एक चीज़ कहूंगा माननिय मंत्री जी को आपके माद्यम से सब्सक्राइब करन की जरूरतों को गाउं को समझे बगएर नहीं किया जा सकता जब तक ग्रामीन पलायन ग्रामीन आर्थ बेवस्था उस पर आपकी नजर नहीं होगी आपकी पकड़ नहीं होगी तब तक शेहरों में लोग आएंगे आप एकुमडेट करने में फेल करेंगे आपके बदले कल को हम हो तब भी वो दिक्कते होंगी मैं एक चीज़ और भी उसमें कहूंगा संपती का असंतुलन भी शेहरों में बहुत दिखता है सर सर एक चीज़ और कहूंगा हमारे शेहर जब बनते हैं एक बिल्डिंग बनती है तो आपको श्रमिक लगातार चाहिए मजदूर लगातार चाहिए और वो मजदूर जब आपको बिल्डिंग मना के देता है उसके बाद वो मजदूर आपको भारी लगने लगता है वो जहां रहते हैं उसको आप स्लम कहते है और उस स्लम को अपनी नाजरों से दूर करना चाहते है स्लम हमारी नीतियां पैदा करती है स्लम में रहने वाले हमारी आपकी तरह के लोग है उनके बारे में द्रिस्टिकोन साफ होना चाहिए और ये सैटलाइट मेट्रोपॉलिस नहीं कि एक स्लम रिहाबिल्टेशन किया दिल्ली से 40 किलोमीटर दूल जाके रख दिया कैसे काम करेंगे कैसे रोजगार चलेगा तो ये चीजें सीवर ड्रेनेश के बारे में कई साथ ही बोल चुके हैं मुझे तो अक्सर यादाता है बिद्यारती जीवन में हरपा मोहनज़दरों की ड्रेनेश सिस्टम की तारीश सुनता था सर अगर टाइम मशीन हो तो वापस चला जाए वो ज़्यादा बेहतर था मैं और एक आखरी चीज़ करूँगा सर आजादी के बाद अपने देश में मल्टी कास्ट मल्टी कमिनिटी हाउसिंग सुसाइटी बननी शुरू हुई थी सर आज वो सारी चीज़ आखरी ती सेकेंड सर आज वो सारी चीज़े खत्म हो गई जातियों के नाम पर हाउसिंग सुसाइटी है समुदायों के नाम पर हाउसिंग सुसाइटी है और कुछ समुदाय के लोग किसी भी सोसाइटी में नहीं रह सकते ये हमारी राजनीत और नीत ने ताय कर दिया शुक्रिया सर जाहिन शुरी मती जया अमिता बच्चन